नमस्कार साथियों, Newsclick में हम आपका स्वागत करते हैं। जब लोगों के पास बहुत अधिक पैसा हो जाता है तो वह राजनीति पर दबाव बनाने लगते हैं और पैसे से पैसा कमाने की कोशिश करते हैं। एक लोकहित याचिका में इंडिया बुल्स ग्रुप पर यह आरोप लगाया गया कि वह कथित तौर से धन की हेराफेरी कर रहा है और इस याचिका की सुनवाई करते हुए दिल्ली हाई कोर्ट ने जो सरकार के महत्वपूर्ण संस्थान हैं जैसे कि National Housing Board, Security Exchange Board of India, इन सबको उसकी छानबीन करने को कहा है। और इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार परंजॉय। तो परंजॉय, पहले ये याचिका क्या थी, इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस क्या है और ये कैसा हेरफेर है, इसके बारे में बताइए।
मैं पहले तुमने जिस नाम किया वो ठीक कर देता हूँ, नेशनल हाउसिंग बैंक।
हम्म, बैंक, हाँ।
एक तरह से ये नियंत्रण करते हैं बहुत सारे कंपनियां जो मकान बनाने के लिए, घर बनाने के लिए कर्ज देते हैं, पैसे देते हैं।
हम्म।
इसमें भारतवर्ष में बहुत सारे ऐसे कंपनियां हैं, उसमें इंडिया बुल्स ग्रुप भी है, वो सबसे बड़े कंपनियों में एक है। और देखिए मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, जिसके आते हैं serious fraud investigation office, registrar of companies, भारतीय reserve bank, securities and exchange board of India यानी कि SEBI, ये सारे संस्थाओं को ये दिल्ली हाई कोर्ट के एक खंडपीठ जस्टिस डी एन पटेल और हरिशंकर जी, सी हरिशंकर ने, इन्होंने आपका 27 सितंबर में इन्होंने बोला कि आप बताइए कि ये जितने सारे आरोप लगा है कंपनी के खिलाफ, आप इसके ऊपर जांच कीजिए और फिर इस विषय के ऊपर फिर दोबारा 13 दिसंबर ये कोर्ट सुनवाई करेंगे। तो आरोप क्या है इसमें, आरोप में सच है या नहीं है, बेबुनियाद है कि नहीं, ये सारे सरकारी संस्था बताएंगे कि आरोप ये है कि ये ग्रुप जो है इंडिया बुल्स ग्रुप, इन्होंने कर्ज दिया ऐसे कुछ कंपनियों को और वो पैसा घूम फिर के वापस आ गया।
हम्म।
यही कंपनी और ये कंपनी का जो मालिक है, जो स्थापन किया, जिसको कहते हैं प्रोमोटर्स, और ये बड़े बड़े ग्रुप जो है इसमें है Anil Ambani ग्रुप, जिसको कहते हैं A D A G, Anil Dhirubhai Ambani group, इसमें डी एल एफ ग्रुप है जो एक समय दिल्ली लैंड एंड फाइनेंस कहते थे लोग, इसके जो आ, सबसे ऊपर है के पी सिंह, कुशलपाल सिंह, इसमें वाटिका ग्रुप है, चौडिया ग्रुप है, अमेरिकॉर्प ग्रुप है, और भी सारे ग्रुप्स हो सकते हैं।
हम्म।
तो इस कंपनी किस तरह से पैसा एक जगह से दूसरे जगह लिया और दूसरे जगह से तीसरा जगह लिया और घूम फिर के वापस आ गया जो कंपनी और उसके मालिक उस जो स्थापन किया, यही है ये जो याचिका है, इसमें लंबा चौड़ा बहुत सारे आरोप लगाया हुआ है और ये जांच करने के बाद ही मालूम पड़ेगा कि इस आरोप में कुछ दम है या नहीं है। मगर एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि इससे पहले भी ऐसे हाउसिंग फाइनेंस कंपनी और इस तरह से जो हम कहते हैं NBFC, non banking financial company, जैसे I L N F S, infrastructure leasing and financial services, उसके बाद D H F L, Dewan housing, ऐसे कंपनियों के ऊपर भी बहुत सारे आरोप लगाया और ये आरोप लगाने के बाद शेयर बाज़ार में कंपनी का शेयर गिर गया और एक तरह से ये पूरा जो हाउसिंग सेक्टर है, जो मकान बनाने के लिए जो पूरा सेक्टर है, एक तरह से बहुत सारे कंपनी के खिलाफ ऐसा आरोप लग रहा है।
हम्म
सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारे ऐसे याचिका है, सुनवाई किया। एक सरकारी संस्था N B C C, national buildings construction corporation, इसको बोला कि जेपी ग्रुप का एक कंपनी आप ले लीजिए, यूनिटेक ग्रुप के खिलाफ, आम्रपाली ग्रुप के, ऐसे बहुत सारे कंपनियों के खिलाफ आरोप है और कोर्ट में ये बातचीत हो रहे हैं। मगर ये इंडिया बुल्स पहला बार आया
हम्म। आपने बहुत विस्तृत लेख लिखा है इंग्लिश वेबसाइट पर इस इस पूरे मसले पर।
और दर्शक को पढ़ना चाहिए।
हाँ, पढ़ना चाहिए उस लेख को। और आपने बहुत ही विस्तृत तरीके से बताया कि किस तरीके से कि congress और भाजपा जो मुख्य पार्टियां हैं उनके साथ इनका संबंध किस तरीके से है, इनके मालिकों का, इनके प्रमोटरों का किस तरह से संबंध है, उसे थोड़ा बताएंगे आप?
देखिए, ये है काफ़ी जटिल कहानी है, मगर ये इंडिया बुल्स जो संस्था है ग्रुप के, इनका जो चेयरमैन है, जो हम कहते हैं प्रोमोटर, जो स्थापन किया, ये है Sameer Gehlaut.
हम्म हम्म
इनका माँ कृष्णा गहलावत, वो नाम अलग अलग तरह से, वो 20 साल में राजनीति कर रहे हैं। एक समय जो बंसीलाल जो हरियाणा का मुख्यमंत्री थे, उनका एक राजनीतिक दल था हरियाणा विकास पार्टी, वहाँ पे थे।
हम्म
फिर उसके बाद उन्होंने congress के साथ उनका एक संपर्क हो गया। फिर बाद में इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के साथ है और उन्होंने इस बार चुनाव भी लड़े थे।
हम्म
उन्होंने लोकसभा का एक टिकट ढूंढ रहे थे, वो नहीं मिला, मगर सोनीपत से, ये आपका 2014 में, मगर उन्होंने जो विधानसभा चुनाव राय क्षेत्र से उन्होंने लड़ा था, मगर वो जीत नहीं पाया।
हम्म हम्म हम्म
पता नहीं इस बार भी उनको टिकट मिलेगा कि नहीं। और Sameer Gehlaut जी का जो भाई है, जो कृष्ण गहलावत जी का जो जो बड़े बेटा है, उनका उन, उनका शादी हुए हैं ज्योति मिर्धा गहलोत।
हम्म हम्म बड़े बेटे। हम्म
नाउ ज्योति मिर्धा का संपर्क है congress के साथ, क्योंकि ज्योति मिर्धा जी का जो जिस परिवार से आते हैं वो राजस्थान से आते हैं। वो उनका जो जो उनका जो ग्रैंडफादर दादाजी थे वो जाने माने एक congress का राजनेता था।
नथुराम मिर्धा जी, उनका भी देहांत हो गया। उन्होंने भी लोकसभा चुनाव जीता था नागौर से 2009 में, मगर 2014 में उन्होंने चुनाव जीत नहीं पाया। और ज्योति मिर्धा जी के साथ बहुत सारे कंपनी के साथ उनका भी कुछ संपर्क है। और और भी इनका बहुत सारे ज्योति मिर्धा जी का जो बहन है, जो उनका नाम श्वेता है, नाम बोलते हैं हेम श्वेता, हेम श्वेता मिर्धा जी दीपेंद्र सिंह हुड्डा से उनकी शादी हुई है। और दीपेंद्र सिंह हुड्डा आप जानते हैं रोहतक का सांसद है।
हम्म हम्म। तीन बार।
और अभी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी जो हमारे हरियाणा का मुख्यमंत्री थे 2005 और 2014 के बीच, उनका बेटा है।
हम्म।
तो इस तरह से बहुत सारे इनका दोनों पार्टी में इनका एक तरह से संपर्क है।
हम्म।
और और ये ये जो इंडियन एक्सप्रेस पेपर में जो पनामा पे, पेपर्स में भी वहाँ पे एक उन्होंने लंदन में उन्होंने कुछ संपत्ति वहाँ पे खरीदा और वो जिस तरीका से एक ट्रस्ट था, फैमिली ट्रस्ट था, फैमिली ट्रस्ट का जो एक कंपनी उनका मालिक था और वो कंपनी का मालिक था आपका सुमिता सिंह जो Sameer Gehlaut का बीबी का माँ है, वो भी ट्रस्टी है।
पनामा लिख हम्म। हम्म।
वो सब सब लोग एक तरह से उन, उनका भी एक संपर्क है congress के साथ। तो एक तरह से आप कहेंगे जो आज कारोबार करते हैं, जो हमारे देश को जो बड़े बड़े पूंजीपति है, उनका राजनीति एकदम सुविधावादी होता है।
हम्म हम्म।
एक दिन congress के साथ जा सकते, दूसरे दिन भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते।
क्योंकि उनके पास पैसा है।
हाँ, वो वो आप आप कह रहे हैं।
हम्म। हाँ हाँ। ये एक तरह से देखा जाए तो बहुत ही शानदार एग्जाम्पल है जिसे हम crony capitalism की अवधारणाएँ कहते हैं और राजनीतिक सिद्धांत में पढ़ते हैं। तो आपने ये भी जिक्र किया है कि 2007 में SEBI ने ये कहा कि इस कंपनी को बंद कर देंगे, लेकिन आखिरकार कैसा क्या हुआ कि नहीं हो पाया?
नहीं नहीं बंद नहीं करा, बोला इनके खिलाफ कुछ आरोप था, मगर एक तरह से उसका सेटलमेंट भी हो गया, उन्होंने पैसा दे दिया और बस हो गया, मामला खत्म हो गया।
आरोप हाँ। हम्म।
इनकम टैक्स का रेड भी हुई थी इनके ऊपर। तो आज नहीं, बहुत सारे विवाद में ये ग्रुप इंडियाबुल्स ग्रुप पहले से भी थे, आज भी है शायद। एक एक और उदाहरण मैं देना चाहता हूँ।
हम्म।
एक समय सुब्रमण्यम स्वामी जी जो भारतीय जनता पार्टी का सांसद, उन्होंने भी आरोप लगाया कि ये कंपनी के पीछे हुडा जी है, चिदम्बरम जी है, और उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को भी एक चिट्ठी लिखा और वो चिट्ठी सबके सामने सबको बांट दिया उन्होंने, सबके पास पहुंच गया।
हम्म हम्म। हम्म।
और ये मिलने के बाद इंडियाबुल्स ने बोला ये एकदम आरोप बेबुनियाद है, झूठा है, एकदम नहीं है। वो बोला कि एक लाख करोड़ का घोटाला, उन्होंने कहा कि हमने इतना पैसा का कारोबार ही नहीं किया। तो इस तरह से आज भी नहीं, ऐसे एक और याचिका हुई थी, मगर वो जो याचिका पेश किया था वो वापस ले लिया। और इससे पहले भी देखिए एक 2012 में एक कनाडा का एक कंपनी वेरिटास, उन्होंने भी एक रिपोर्ट किया था, उसमें नीरज मोंगा और नितिन मंगल। नीरज मोंगा जी रहते हैं कनाडा में और नितिन मंगल रहते हैं मुंबई में। तो इनका खिलाफ भी आरोप कंपनी ने लगाया कि हमसे पैसा पैसे लेने के लिए इस तरह से आरोप लगा रहे हैं।
हम्म।
उनके खिलाफ भी एक फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट लगाया, वो भी अभी कोर्ट में आ, मामला चल रहा है। मगर जो इससे पहले भी जो इंडियाबुल्स के खिलाफ भी लगाया था, उनके खिलाफ भी इंडियाबुल्स कहा कि इन लोग सीधे लोग नहीं हैं, हमसे पैसा मांग रहे हैं इसीलिए। और एक व्यक्ति को भी ऐसा गिरफ्तार भी किया गया, का नाम है मनीराम पांडे जी, गुड़गांव का जो पुलिस है, जो उनतीस जून में लखनऊ में भी इनका गिरफ्तार किया है। तो देखिए, इस सारे आरोप सच है या बेबुनियाद है, ये सरकार का भी संस्था बताएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये नेशनल हाउसिंग बैंक जो ये सारे कंपनी का नियंत्रण करते हैं, भारतीय reserve bank, SEBI, securities and exchange board of board of India, SFIO, serious fraud investigation office, registrar of company, ये सारे कंपनियों के इस विषय के ऊपर जांच करना भी ज़रूरत हो गया। अब जरूरी नहीं, कोर्ट ने आदेश किया तो करना ही पड़ेगा इनको।
ये जो वित्तीय रेगुलेटर संस्थाएं हैं, जैसे कि आपने RBI का नाम लिया, SEBI का नाम लिया, सीरियस फ्रॉड फ्रॉड इन्वेस्टिगेट और ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिया, इन सारी ऑर्गेनाइजेशनों का क्या रोल रहा है? क्या इनके निष्पक्षता पर बट्टा नहीं लगता है कि बहुत दिनों से कंपनी ऐसा काम करते आ रहे थे, इन्होंने रोका नहीं?
देखिए, ये समय बताएंगे।
हम्म हम्म।
भारतीय रिजर्व बैंक है सारे बैंकों का, सारे आ, हमारी जो मौद्रिक नीति है एक तरह से उनका हेड में है, वो बैंकर ऑफ बैंक्स बोलते हैं, केंद्रीय बैंक है, सेंट्रल बैंक है, एपेक्स मॉनेटरी अथॉरिटी यानी कि सारे मौद्रिक नीति वो तैयार करता है, securities and exchange board of India SEBI, सारे शेयर बाजार में जितने सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं, शेयर, डिबेंचर, अलग अलग जो फाइनेंशियल, इसके ऊपर नियंत्रण इनके हाथ है।
हम्म। हम्म हम्म।
मैंने पहले भी जैसे बताया, नेशनल हाउसिंग बैंक का काम है, जो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है, जो घर बनाने के लिए जो कर्ज देते हैं, इनके ऊपर नियंत्रण है।
हम्म। हम्म।
और MCA ministry of company affairs के अंदर ये भी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज है, वो बताते हैं कौन सा कंपनी कहाँ पे है, किसके मालिकाना है, कौन निर्देशक है, कितने कंपनी का कारोबार है, मुनाफा है। सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस एक अलग दफ्तर है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंदर ही, वहाँ पे वो जांच करते हैं किस तरह से कौन सा कंपनी आ, इसका मालिक कौन है, असली मालिक कौन है, इस किस बहुत सारे जटिल जिस तरह से ये सारे कंपनी आ, काम करते हैं कि एक कंपनी के पीछे दो, दो के पीछे चार, चार के पीछे आठ, तो समझने के लिए भी आसान काम नहीं है, बहुत जटिल है कि जो एक तरह से एक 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 तरह से एक भूल भुलैया हो जाता है, एक मेज़ हो जाता है।
हम्म जटिल प्रक्रिया है। हम्म हम्म।
इसमें से जो सच है और जो जो इसके पीछे कौन है, कैसे है, किस तरह से ये सारे कारोबार हुआ, इसके लिए ये स्पेशलाइज्ड काम जो करते हैं जैसे एस एफ I O से भी इनका ज़रूरत होता है, इन, इनका जांच का ज़रूरत होता है।
हम्म हम्म। आपसे अंतिम सवाल, आपने अपने लेख में भी SEBI का एक जिक्र किया है कि एक समय एक हज़ार एम्प्लॉय SEBI के गए और उन्हें पूरा छानबीन किया इनकी कंपनियों,
SEBI नहीं भैया, ये था income tax department.
Income tax department था, हाँ, आयकर विभाग।
हाँ हाँ, आयकर विभाग था। हाँ हाँ
और उसके बाद क्या निकला कि 300 करोड़ रुपए का वो भी लगता है जुर्माना भी, लेकिन उसको कम कर दिया जाता है। ये बात क्या थी पूरी?
ये जो है अखबार में आए हैं, बहुत सारे वेबसाइट में आए हैं, आप हमारे आर्टिकल देख लीजिए, मैंने नहीं कहा, बहुत सारे आर्टिकल आए हैं। हाँ, सेटलमेंट हो गया SEBI के साथ, 48 लाख पैसा दे दिया।
हम्म। अड़तालीस हाँ।
एक जगह में जब आयकर विभाग ने जांच किया, वहाँ आयकर विभाग का एक सेटलमेंट कमीशन होता है, उन्होंने उनको आदेश दिया कि आप 300 करोड़ दीजिए।
हम्म।
तो ये सारे सब सब सबको मालूम है, सबके सामने है, ये एक सार्वजनिक सारे आंकड़ा है, आप लोग पढ़ के सोच के अपना जो राय है वो ले लीजिए आप।
मामले हम्म हम्म। हम्म। शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। crony capitalism समझना है तो पढ़िए परंजॉय सर का यह आर्टिकल लिखा हुआ है इंग्लिश वेबसाइट पर, the maze of political links of Indian IndiaBulls Sameer Gehlaut. शुक्रिया, आप देखते रहिए Newsclick.